दोस्तों गुड मॉर्निंग। तो हम यहाँ पर देखेंगे कि हमें अपने mCoin wallet को <clears throat> जो हमारा प्ले स्टोर के ऊपर mCoin wallet है, जहाँ पर हम अपने mCoin को स्टोर करते हैं, कि वो हमें MetaMask पे कैसे लेके आना है। तो फर्स्ट आपने ओपन करना है जो भी आपने अपना ईमेल आईडी डाला है, जैसे जो मेरा ईमेल आईडी मैंने mCoin wallet बनाने के टाइम डाला है, तो मैं सर्च करूंगा simple mCoin account credential और मैं इसको सर्च में डालता हूं। तो छब्बीस छः मतलब छब्बीस जून 2021 को मैंने ये mCoin wallet पे अकाउंट बनाया और मैं इसको क्लिक करता हूं तो यहाँ पर जो है एक प्राइवेट की आ रही है। इस प्राइवेट की को मैं कॉपी करता हूँ। प्राइवेट की को कॉपी करने के बाद मुझे जाना है MetaMask के ऊपर। MetaMask में जो मोबाइल यूज़ करते हैं उनके लेफ्ट हैंड साइड में ये ऑप्शन आएगा। हम यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन है इंपोर्ट अकाउंट। इस इंपोर्ट अकाउंट में आपने इस प्राइवेट की को पेस्ट करना है और इंपोर्ट पे क्लिक करना है। तो जैसे ही इंपोर्ट पे क्लिक करेंगे, ऑलरेडी मैंने ये अकाउंट अपना इंपोर्ट कर रखा है, तो आपका अकाउंट सक्सेसफुली इंपोर्ट लिख के आ जाएगा और आपका जो बैलेंस है mCoin वाला बैलेंस, वो MetaMask के ऊपर दिखना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप अपने mCoin wallet को MetaMask के ऊपर इस तरीके से ईमेल से प्राइवेट की उठाइए। ये जो मैंने आपको खोला है ये प्राइवेट की था, यहाँ पर जो आया है जो जीरो एक्सेस शुरू हो रहा है, और उसके बाद आपने अपने MetaMask पे आके इंपोर्ट अकाउंट पे क्लिक करके enter your private key string here पे कॉप पेस्ट कर देना है और इंपोर्ट पे क्लिक करना है। तो इस तरीके से जो आपका अकाउंट है वो फैच हो जाएगा MetaMask के ऊपर। Thank you so much.